गदर टू के successful होने के बाद कुछ दिनों पहले सानी देओल को लेकर बड़ी ख़बर आई थी और कहा गया था कि कैसे गदर से पहले सानी देओल जो है वो 10 करोड एक फिल्म के लिए चारज किया करते थे लेकिन गदर 2 के सक्सेस्फुल होते ही सनी दियोल ने अपनी फीस बहुत बढ़ा ली है और अब वो पर फिल्म 50 करोड रुपए चार्ज कर रहे हैं कुछ दिनों पहले ये खबर सभी तरफ थी और फिल्म इंडस्ट्री का ये ही चलन है कि कोई भी आक्टर अगर एक बार फिर से कमबाक कर लेता है या चाह जाता है बॉक्स आफिस पर तो सबसे पहली चीज यही होती है कि वो अपनी फीस बढ़ाता है सनी दियोल से जब फीस बढ़ाने वाली बात confirm की गए तो सनी दियोल बुरी तरह भड़क गए और उन्होंने कहा कि जहां तक बात है फीस की तो फीस बहुत ही परसनल चीज है कोई भी आक्टर फिल्म इंडस्ट्री में किस फिल्म के लिए कितना चार्ज करता है exact amount कोई नही सनी दियोल ने कहा कि मैंने अपने वैलियू का नहीं कि इसके साथ ही मैं मार्केट को भी समझता हूं हा मैं जानता हूं कि सनी दियोल को आज लोग एक अलग नजर से देख रहे हैं लेकिन मैं वहीं हूं जहां मैं पहले था मेरी तरफ लोगों का नजरीया बदल गया है और जहां तक बात है जादा या कम चार्ज करने की तो जब मैं अपनी अगली फिल्म साइन करूंगा तभी मुझे पता चलेगा कि मैं कितना चार्ज कर रहा हूँ फिलहाल गदर टू की सक्सेस को एंजोई कर रहा हूँ फिल्म जल्द ही 500 करोड क्रोस कर रही है तो मारकेट प्राइस बढ़ाना तो मारकेट का रूल है अगर आपने कुछ अच्छा दिया है मारकेट को तो आपका हक है जादा प्राइस मांगना और अगर मारकेट को लगता है कि आप उतने काबिल हो तो मारकेट आपको वो प्राइ डेता भी है